हेलो स्टूडेंट, मैंने अपने लास्ट लेक्चर में बताया था Continuity एंड Differentiability के बारे में। मैंने बताया था Continuity में किस टाइप के क्वेश्चन आते हैं। Continuity में तीन टाइप के क्वेश्चन हैं। Number one, discuss the continuity of the given function, जो हम लास्ट लेक्चर में कर चुके हैं। नंबर सेकंड कि this function is continuous, then find the any constant value of this given function. इस पे ही मैंने आपको दो तीन क्वेश्चन बताए थे ऑब्जेक्टिव टाइप। और थर्ड टाइप का क्वेश्चन मैंने आपको बताया था कि वहां पर क्लियर आता है कि determine the value of a so that this function is continuous. वहां पर हमने बताया था आपको कि left hand limit, right hand limit और फंक्शन ऑफ ए तीनों फाइंड आउट करने होते हैं। तो फर्स्ट टाइप का क्वेश्चन तो हम लास्ट लेक्चर में डिस्कस कर चुके हैं कि discuss the continuity of the given function. Second type का क्वेश्चन भी मैंने आपको ऑब्जेक्टिव बताया था कि this function is continuous, then find the value of a. हम एक दो क्वेश्चन और उस पर सॉल्व करते हैं। देखिए यस, now हम लोग देखते हैं क्वेश्चन आपके पास बोर्ड में कई बार आ चुका है क्वेश्चन कि find the value of a for which the function f is defined by fx is equal to a sin pi by 2 x plus 1 x less than equal to 0 and then tan x minus sin x upon x cube, then x is greater than 0. It's continuous at x equal to 0, then find the value of a. आपको find the value of a निकालना भाई, this function is continuous. देखिए यस, लास्ट लेक्चर में मैंने बताया था वो Continuity जब हो तो left hand limit, right hand limit और फंक्शन ऑफ a तीनों आपस में इक्वल है। अब यहाँ पे क्लियर दिख रहा है कि फंक्शन ऑफ जीरो की वैल्यू तो हम यहां से फाइंड आउट कर लेते हैं और यहाँ पे x greater than zero है तो क्यों ना हम राइट हैंड लिमिट निकाल लेंगे। तो नाउ हम देखते हैं फंक्शन ऑफ जीरो कि फंक्शन ऑफ जीरो क्या आ रहा है सर। फंक्शन ऑफ जीरो मतलब जहां पर भी x आ रहा है वहां जीरो पुट कर दें, a sin this one pi by two और जीरो प्लस वन। यहाँ क्लियर दिख रहा है x less than equal to equal to मतलब यहाँ पे इक्वल टू भी है this one, तो फंक्शन ऑफ जीरो की वैल्यू आपके पास आ जाएगी बेटा this one की सर यहाँ पे आ गया a sin pi by two and sin 90 one होता है, this value equal to की sir a into one, this value equal to a. तो ये तो आ गया हमारे पास फंक्शन ऑफ जीरो। अब देखते हैं देखो x greater than zero, यहाँ पे क्लियर पता पड़ता है कि सर राइट हैंड लिमिट निकाल लेते हैं हम कि राइट हैंड लिमिट क्या आती है हमारे पास। तो राइट हैंड लिमिट का मतलब है कि लिमिट आपके पास चलेगा ये कि x tend to zero plus पर function of x। Right hand limit निकाल रहे हैं हम लोग जीरो प्लस, ठीक है। या मैंने आपको बताया था इसको लिखने का तरीका कि limit h tend to zero function of zero plus h, zero से थोड़ा सा बड़ा सा राइट हैंड लिमिट जीरो से बड़ा, यहां पर देखें जीरो प्लस एच लिख के तो limit h tend to zero, zero plus h मतलब एच ही लिख दें हम यहाँ पे, तो यहाँ जाएगा बेटा s tan h minus sine h upon h cube. अब सर कैसे सोल्व करें इस क्वेश्चन को, देखें यस आप चाहें तो उसको यहाँ पे टेन को आ, कर सकते हैं साइन अपॉन कॉस की फॉर्म में लिख दें। देखते हैं भाई कि लिमिट यही सबसे अच्छा लिख रहा है हमें कि सर लिमिट को ऐसा नहीं कि हम tan h upon h cube लिख दें और sine h upon h cube लिख दें, फिर tan h upon tan t tan theta upon theta लगा दें, उससे सॉल्व नहीं हो पाएगा। यहाँ पे क्लियर दिख रहा है कि सर मैं इसको साइन अपॉन कॉस लिख दूंगा और साइन एच ये तो कॉमन आ जाएगा, यहाँ आ जाएगा one minus cos h upon एक साइन एच, यहाँ कॉस एच नीचे भी आएगा बेटा इस cos h into h cube. Clear, ये बात ध्यान रखना बेटा इस।
मैंने टेन को साइन अपॉन कॉस लिख दिया और साइन कॉमन ले लिया, तो वन माइनस कॉस एक्स और एक कॉस एक्स नीचे आ गया। ठीक है, हम वापिस देखते हैं यहाँ limit h tend to zero. अब यहां क्लियर लिख रहा है कि सर मैं एक तो एक लिखता हूं sine h upon h into one upon cos h भी चल रहा है एंड इनटू this one कि sir one minus cos x upon sorry cos h upon h square, cube था अपने पास, एक बार एच लिख दिया और एक बार एच स्क्वायर लिख दिया। ठीक है, आप चाहे तो one minus cos h upon h square इसकी वैल्यू डायरेक्ट भी पुट कर सकते हैं अकॉर्डिंग टू मार्क्स। मैंने फिर बोला है कि कितने नंबर का क्वेश्चन है बोर्ड में, ये बहुत इंपॉर्टेंट होता है, डिपेंड करता है सर ये वन मार्क्स में आ रहा है, टू मार्क्स में आ रहा है, थ्री मार्क्स में आ रहा है या फाइव मार्क्स का क्वेश्चन आ रहा है, उसी रिगार्डिंग बोर्ड में सोल्व करना बेटा। अगर सिंपल हमें लगता है तो मैं आपको बता देता हूँ कैसे वैल्यू निकली। Limit h tend to zero पर one minus cos h upon h square, वैसे तो हम डायरेक्ट याद करेंगे वैल्यू, तो limit h tend to zero पर this one, sir हम कॉस का यूज कर लेते हैं, वन को कैंसिल आउट कर लेते हैं, तो वन माइनस यहाँ लिख सकते हैं one minus two sine square h by two upon h square, तो सर वन वन कैंसिल आउट हो जाएगा, तो यहाँ आ जाएगा limit h tend to zero, यहाँ आ जाएगा two sine square h by two upon h square, यहाँ फोर लिख दिया और नीचे ही फोर लिख दिया बेटा, मल्टीप्लाई और डिवाइड कर दिया, तो limit sir h tend to zero पर ये टू आ गया टू बाई फोर और यहाँ आ जाएगा बेटा sine h by two upon h by two, ठीक है, h by two upon h by two whole square, this one, ये वैल्यू वन हो जाएगी, तो two in two by four into one, this value equal to one by two, sine theta upon theta, theta tends to zero पर, यहाँ h tend to zero, zero by zero की फॉर्म बन रही है, this value equal to one, तो आपके पास वन बाई टू आ जाएगा। अब ये सारी वैल्यू this one, ये डिपेंड करेगा कितने मार्क्स का क्वेश्चन आ रहा है, उसके रिगार्डिंग आप ये वैल्यू पुट करेंगे कि सर मुझे क्या वैल्यू रखनी है। ठीक है, आप डायरेक्ट चाहें तो this one के साथ साइन थीटा अपॉन थीटा, ये वैल्यू वन होती है sir, limit tends to zero पे, वन माइनस कॉस, ये this one, one into cos zero, cos zero मतलब कितना होता है यहाँ पे, सॉरी कॉस जीरो की वैल्यू वन हो जाएगी आपके पास, और इसकी वैल्यू आपके पास वन बाई टू आ जाएगी, तो इसका आंसर आ जाएगा आपके पास वन बाई टू। तो ये निकल गया आपके पास राइट हैंड लिमिट। आप चाहे तो सॉल्व भी कर सकते हैं, और अगर आपको लगता है कि सर ये टू, वन, टू मार्क्स का क्वेश्चन है, थ्री मार्क्स का, तो वहां पे डायरेक्ट वैल्यू भी पुट कर सकते हैं कि one minus cos theta upon theta square, theta tends to zero पर this value equal to one by two. ध्यान रखें क्वेश्चन कितने मार्क्स का है, सॉल्व कैसे कर रहे हैं हम लोग। तो गिवन फंक्शन था आपके पास कंटिन्यूस, आपने फंक्शन ऑफ जीरो निकाला और उसके बाद राइट हैंड लिमिट निकाली, और हमें पता है कि फंक्शन क्या है, कंटिन्यूस है जीरो पर, तो उसकी left hand limit, right hand limit और फंक्शन ऑफ जीरो तीनों आपस में क्या है, इक्वल है। तो हम वहां पे लिखना बोर्ड के अंदर क्लियर कि sir f x is continuous, because आप लिख सकते हैं sir f x is continuous ठीक है भाई, ये फंक्शन कंटिन्यूअस है at x equal to zero पर, ठीक है। तो this one यहाँ पे आ जाएगा आपके पास कि sir function of x is equal to right hand limit, और फंक्शन ऑफ x क्या आपके पास a है, और राइट हैंड लिमिट कितनी है वन बाई टू। तो सर a की वैल्यू कितनी आएगी वन बाई टू, क्योंकि गिवन फंक्शन था, फंक्शन क्या था आपके पास कंटिन्यूअस था। तो आपने सिंपल जब फंक्शन कंटिन्यूअस हो तो उसको सोल्व करने का तरीका वही है सेम, लेफ्ट हैंड या राइट हैंड लिमिट निकालें। हम जानते हैं फंक्शन कंटिन्यूअस है तो left hand limit equal to right hand limit equal to function of जो भी आपके पास गिवन है। तो फंक्शन ऑफ जीरो पे निकालना है तो फंक्शन ऑफ जीरो। क्लियर क्वेश्चन में दिख रहा था कि सर ये x less than equal to है, less than equal to, equal to का सिंबल भी आ रहा, तो मैंने फंक्शन ऑफ जीरो की वैल्यू यहां से निकाल दी। अब मुझे लेफ्ट हैंड लिमिट निकालने की जरूरत नहीं, क्योंकि लेफ्ट हैंड लिमिट में भी ए ही वैल्यू निकलेगी, तो मैंने यहाँ पे राइट हैंड लिमिट ले ली। और राइट हैंड लिमिट लिखने का तरीका बोर्ड में सेम ऐसा लिखा, डिपेंड करता है बेटा कि ये वैल्यू जो आप लिख रहे हो one minus cos theta upon theta square, मतलब one minus cos h upon h square, h tend to zero पर इसकी वैल्यू वन बाई टू आप डायरेक्ट भी पुट कर सकते हैं। अगर आपको लगता है नहीं मैक्सिमम मार्क्स का क्वेश्चन है तो आप उसको फिर सिंप्लीफाई भी कर सकते हैं। क्लियर एवरीवन? तो यहाँ पर अगर फंक्शन कंटिन्यूस है तो ए की वैल्यू वन बाई टू आएगी। एक क्वेश्चन और देखते हैं हम, ये बोर्ड में कई बार आया हुआ है, जब आप लास्ट ईयर क्वेश्चन सॉल्व कर रहे होंगे तो आपको दिखेगा ये क्वेश्चन। Now second question देखते हैं हम, ट्राई करो फटाफट यस, कि आपके पास अगेन एक गिवन फंक्शन है f x is equal to two power x plus two minus sixteen upon four power x minus sixteen if x is not equal to two and k if x equal to two is continuous at x equal to two then find k। वापिस एक बार गिवन फंक्शन है जो कंटिन्यूअस है x equal to to पर और k की वैल्यू निकालनी है। तो यहाँ पे क्लियर दिख रहा है कि फंक्शन ऑफ टू पर इसकी वैल्यू k, तो यहाँ पे क्लियर दिख रहा है हमें गिवन है कि सर फंक्शन ऑफ टू पे इसकी वैल्यू क्या है सर k है, तो इसको देखना ही नहीं है। ठीक है, अब आपकी इच्छा है आप इसमें राइट हैंड लिमिट निकालें या लेफ्ट हैंड लिमिट निकालें। यदि राइट हैंड लिमिट निकालते हो तो राइट हैंड लिमिट लिख देंगे आप कि सर राइट हैंड लिमिट का मतलब है कि limit x tend to two plus पर फंक्शन ऑफ x, two plus, क्योंकि फंक्शन कंटिन्यूस है टू पर, टू प्लस का मतलब हो गया आपके पास कि sir limit h tend to zero function of two plus h, ये टू प्लस एच आ जाएगा। तो जहां पर भी हमें लिखना है this one, जहां पर भी एक्स आ रहा है बेटा वहां पे क्या लिख देंगे टू प्लस एच, तो टू पावर टू प्लस एच, ये तो मैंने एक्स की वैल्यू पुट की है, plus two minus sixteen upon four की पावर, ठीक है, यहां पर भी आएगा टू प्लस एच फोर की पावर माइनस सिक्सटीन। अब यहाँ पे क्लियर दिख रहा है बेटा इसकी ये limit h tend to zero पर ये टू की पावर एक तो फोर हो गया इंटू टू की पावर एच, पावर ऐड होती है माइनस सिक्सटीन अपॉन ये फोर की पावर टू हो गया, ये फोर की पावर एच है minus sixteen, and every two power four this equal to sixteen and four square भी कितना होता है सिक्सटीन, तो सिक्सटीन कॉमन आ जाएगा आपके पास। आप लिख देंगे सर कि limit h tend to zero पर सर, यहाँ पे क्लियर दिख रहा था सिक्सटीन ऊपर कॉमन आ गया, अंदर आ जाएगा आपके पास टू की पावर एच माइनस वन, और नीचे भी क्लियर दिख रहा है कि सिक्सटीन कॉमन आ रहा है सर, फोर की power h minus one. Clear, यहां तक कोई किसी को प्रॉब्लम? उसके बाद देखिए ये कैंसिल हो गया सिक्सटीन सिक्सटीन, तो limit h tend to zero, ठीक है, ये two power h minus one, और यहाँ पे देखो four power h, four power h this equal to two square power h, या हम लिख सकते हैं इसको टू की पावर एच की पावर टू, पावर मल्टीप्लाई होती है बेटा, तो यहां पर आ जाएगा आपके पास कि सर ये two power h whole square minus one, या limit h tend to zero पर आपके पास देखो नीचे yes a square minus b square बन रहा है, two power h minus one, ये तो न्यूमरेटर तो ऐसा ही है सेम, और डिनोमिनेटर में a square minus b square this equal to a plus b और ए माइनस बी, ये इससे कैंसिल हो जाएगा वन टाइम्स। अब आप लिमिट पुट कर सकते हैं डायरेक्ट, नॉन डिफाइंड नहीं आ रहा, any power zero equal to one sir, तो one upon two power zero one and any power zero equal to one, तो one plus one this value equal to one by two. और फंक्शन ऑफ टू क्या था भाई, के था। वापिस पर लिखने का तरीका बोर्ड में याद रखना आप बेटा, यस this one कि सर बोर्ड में लिखने का तरीका आप ये जरूर लिखें लास्ट में कि because F x continuous है भाई, f x is continuous at x equal to two, ठीक है, तो आप बोलोगे सर कि सर फंक्शन ऑफ टू पर equal to right hand limit या लेफ्ट हैंड लिमिट निकाल दो, लेफ्ट हैंड लिमिट निकाल दे बेटा ऐसी कि दोनों आपस में क्या है इक्वल है, but why because function continuous है कहां पर x equal to to पर, तो फंक्शन ऑफ टू की वैल्यू तो के थी हमारे पास और राइट हैंड लिमिट आपने वन बाई टू निकाली, तो इसका आंसर आएगा k equal to one by two. Clear? इसी टाइप के क्वेश्चन आते हैं, ज्यादा टफ क्वेश्चन नहीं है, मैक्सिमम फैक्टराइजेशन करने वाले आ जाएंगे, या साइन थीटा अपॉन थीटा की आइडेंटिटी लग रही है, या टेन थीटा अपॉन थीटा लग रहा हुआ, या आप डायरेक्ट वैल्यू पुट कर सकते हैं थीटा टेंड्स टू जीरो पे one minus cos theta upon theta square. देखिए हम एक क्वेश्चन और देखते हैं। Yes this is very important, जो मैं थर्ड टाइप का क्वेश्चन कह रहा था आपसे, डिटरमाइन द वैल्यू। इस बार आपसे ये नहीं बोला उसने कि फंक्शन कंटिन्यूअस है, उसने कहा determine the value of a so that f x is continuous at x equal to zero. हो सकता है कि ए की कोई वैल्यू नहीं हो जहां फंक्शन कंटिन्यूअस हो, या ए की कोई वैल्यू होगी जहां फंक्शन कंटिन्यूअस होगा। उसने बोला determine the value of a so that f x is continuous at x equal to zero. तो यहां पर हम लोगों को बेटा यार ऐसा नहीं कि हमने ओनली सिंपल फंक्शन ऑफ जीरो की वैल्यू ए निकाली और left hand right hand solve कर लिया। इस क्वेश्चन के अंदर क्योंकि because ये डिसकंटिन्यूअस भी हो सकता है, हो सकता है कि लेफ्ट हैंड और जीरो इक्वल आ रहा हो और राइट हैंड अलग आ रहा हो, तो हमें यहाँ पे left hand limit, right hand limit और फंक्शन ऑफ जीरो तीनों निकालने होंगे। तीनों यदि आपस में इक्वल आ रहे होंगे तो हम बता देंगे ए की वैल्यू ये होनी चाहिए, तब फंक्शन क्या होगा, कंटिन्यूअस होगा। क्लियर? ये क्वेश्चन देखते हैं हम, बोर्ड में आया क्वेश्चन है, उस टाइम सिक्स मार्क्स का क्वेश्चन आया करता था ये। नाउ देखते हैं यार, सबसे पहले लेफ्ट हैंड लिमिट ले लेते हैं हम।
Left hand limit, left hand limit का मतलब एवरीवन हम सब जानते हैं कि जीरो पे निकालना है, जीरो माइनस पर फंक्शन ऑफ एक्स, बोर्ड में जरूर लिखना बेटा इस टाइप से, यस, या limit h tend to zero function of zero minus h, या लिमिट, ठीक है, यहां पे आ जाएगा आपके पास कि sir limit h tend to zero, zero minus h मतलब माइनस एच पुट करना है, कहां पर पुट करेंगे भाई, यहां पर दिख रहा है फंक्शन जीरो से छोटा है यहाँ पे, तो माइनस एच पुट कर देंगे तो one minus cos four h, तो माइनस का फोर एच हो जाएगा भाई, एक्स की हमने माइनस एच पुट कर दिया एंड माइनस एच का होल स्क्वायर। तो जहां जहां पर भी एक्स आ रहा था वहां पे आपने माइनस एच पुट किया है, लेफ्ट हैंड लिमिट निकाल रहे हैं हम, या लिमिट आपके पास हो जाएगा h tend to zero one minus, everyone cos minus theta cos theta होता है तो one minus cos four h upon h square. अब क्या करेंगे सर, इसको डायरेक्ट सोल्व करें, one minus cos theta upon theta मतलब फोर, यहाँ पे अपन लिख दें यस, टू का स्क्वायर मतलब फोर से मल्टीप्लाई कितना करेंगे, आपको यहाँ फोर एच लाना है तो सिक्सटीन से मल्टीप्लाई सिक्सटीन डिवाइड करना पड़ जाएगा, या आप इसको चाहो तो सिंप्लीफाई भी कर दो फटाफट, आप चाहो तो इसको डायरेक्ट लिख सकते हैं कि सर तो मैं डायरेक्ट लिखूंगा कि sir limit h tend to zero पर this one sir one minus है, तो यहाँ पर आ जाएगा क्या two sine square two h आ जाएगा बेटे। डायरेक्ट आप कैंसिल आउट कर सकते हैं यहाँ पे कि सर वन माइनस लिखा मैंने वन से वन कर दिया और two sine square h by two आ गया, साइन ये आ गया हाफ, और नीचे आपके पास एच स्क्वायर है, एच स्क्वायर है, मुझे तो भैया टू चाहिए तो मैंने फोर से यहाँ पे मल्टीप्लाई भी कर दिया और फोर से मल्टीप्लाई और डिवाइड दोनों कर दिया हम लोगों ने, ठीक है। वाई, क्योंकि यहाँ पे हमारे को क्लियर दिखे sir limit h tend to zero पर ये आ जाएगा एट और यहाँ पे आ जाएगा क्या sine two h upon two h का whole square, this value equal to again theta tend to zero पे eight into one, this value equal to eight, ठीक है। अगर आप अपनी कॉपी में जब वहाँ शीट सॉल्व कर रहे हो बोर्ड के अंदर तो वहाँ राइट हैंड साइड में लिख भी दें आप कि sir sine theta tends to zero पे sine theta upon theta equal to one होता है, दिस is good, उसको याद रहेगा, और नहीं भी लिखेंगे तब भी मार्क्स पूरे मिलेंगे आपको। अब function of zero number second, sir function of zero की वैल्यू तो ए आई रही है, ये तो अपने पास है ही सही, ठीक है। तो आपके पास फंक्शन ऑफ ए ये चीज आ गई, आपके पास लेफ्ट हैंड लिमिट आ गई कि सर लेफ्ट हैंड लिमिट कितनी है अपने पास एट है। अब नंबर थर्ड this one कि सर आप राइट हैंड लिमिट निकाल लें, right hand limit, right hand limit मतलब वही निकाला आपको, राइट हैंड लिमिट का मतलब है बेटा कि सर आपने लिखा limit x tend to zero plus पर फंक्शन ऑफ एक्स, ये आपने लिख दिया सर कि limit h tend to zero function of zero plus h, zero से थोड़ा सा बड़ा था, ठीक है, जीरो प्लस एच मतलब यहाँ पे पुट कर देंगे तो एच पुट करना है, तो लिमिट आपके पास फिर आगे बेटा कि sir limit h tend to zero पर जीरो प्लस मतलब एच पुट करना है, तो root h upon root of this one, यहाँ पे चल रहा है अपने पास सिक्सटीन प्लस रूट एच और माइनस फोर, ये अलग है माइनस फोर बाई ध्यान अलग से this one कि सर मैं अगर h tend to zero put कर दूंगा तो वापस जीरो बाई जीरो की नॉट डिफाइंड हो रहा है, तो करें क्या, रेशनलाइज कर देते हैं, जब भी रूट अंदर आ रहा है नीचे आ रहा है डिनोमिनेटर में तो रेशनलाइज करना हमें, तो limit h tend to zero देखना बेटा this one, मैं इस क्वेश्चन को यहां पे ले जा रहा हूं, लिमिट एक स्टेप लिख देते हैं हम यहाँ पे, वरना फिर ऊपर चलेंगे। लिमिट एच टेंड टू जीरो पे रेशनलाइज कर दो भाई, रूट एच तो ऊपर लिखा ही हुआ था सर, मैंने रूट से मल्टीप्लाई किया, रूट यहाँ पे रूट एच आ गया, रूट के अंदर रूट चल रहा है बेटा ये, एंड प्लस फोर, ये मल्टीप्लाई करूंगा तो नीचे ही मल्टीप्लाई करूंगा तो a plus b a minus b बन जाएगा, मतलब a plus b a minus b that is a square minus b square. जैसे a square minus b square करूंगा तो आ जाएगा sixteen plus root h minus b square मतलब सिक्सटीन। दिस वन इसको मल्टीप्लाई किया बेटा, एक साथ ध्यान है यहाँ पे कि सर मैंने मल्टीप्लाई कर दिया root of sixteen plus root h plus four से और डिवाइड भी कर दिया रूट सिक्सटीन, रूट के अंदर चल रहा है बेटा ये रूट एच भी, ठीक है, प्लस फोर से मल्टीप्लाई डिवाइड कर दिया तो यहाँ पे सिक्सटीन से सिक्सटीन कैंसिल आउट हो गया बेटा, एक रूट एच से रूट एच कैंसिल आउट हो जाएगा, ठीक है, ये भी कैंसिल आउट हो गया this one, देखिए ये भी कैंसिल आउट हो गया इससे। अब आप डायरेक्ट आपके पास लीनियर बचा, आप एच टेन टू जीरो पुट कर सकते हैं, जैसे जीरो पुट करेंगे तो रूट सिक्सटीन आ जाएगा, सिक्सटीन का मतलब दैट यहाँ पे आएगा four plus four, this value equal to कितना आ गया एट। देखो आप this one कितना इसकी लेफ्ट हैंड लिमिट भी एट है, राइट हैंड लिमिट भी एट है और फंक्शन ऑफ जीरो पर ए है। तो आप लिखें this function is continuous if, या आप डायरेक्ट लिख सकते हैं कि sir f x is continuous at x equal to zero, then sir हम जानते हैं उस टाइम कंडीशन में क्या होगा sir right hand limit equal to left hand limit और equal to function of a. यदि ये फंक्शन कंटिन्यूअस है तो तीनों आपस में क्या होने चाहिए, इक्वल होने चाहिए। तो ये भी एट आ रहा है आपके पास, ये भी एट आ रहा है और ये वैल्यू ए आ रही है, तो आप बोलोगे सर ए की वैल्यू क्या होनी चाहिए, एट होनी चाहिए। Then आप यहाँ पे सिंपल लिखेंगे कि sir f x is continuous at x equal to zero, then left hand limit equal to right hand limit equal to function of zero. आपने नीचे वैल्यू पुट कर दी और फिर आप बोलेंगे yes so the value of a equal to eight, so this function is continuous. अच्छा क्वेश्चन है, कई बार आता है डिटरमाइंड। बच्चे क्या करते हैं, डायरेक्ट फंक्शन ऑफ जीरो निकालते हैं और लेफ्ट हैंड निकाल देते हैं और बोलते हैं सर ए की वैल्यू एट होनी चाहिए, वहां मार्क्स कट जाते हैं क्योंकि वहां पे ये नहीं बोला कि दिस फंक्शन इज कंटिन्यूस, वहां ये बोला कि determine the value of a so that this function is continuous. तो मैक्सिमम मैं आपको फिर बता दूं, Continuity पे अगर हम बात करें तो लास्ट टू इयर्स में बेटा, लास्ट टू ईयर या लास्ट थ्री फोर इयर्स में मान लें हम, ट्वेंटी वन के बाद, कोविड के बाद मैक्सिमम बड़ा क्वेश्चन नहीं आया, ठीक है। Continuity एंड Differentiability की बात करें, डिफरेंशिएशन की बात करेंगे हम बाद में इसके बाद। तो Continuity के ऊपर तीन टाइप के क्वेश्चन थे, एक तो discuss the continuity, second continue, this function is continuous, then find the value of a, कोई भी कांस्टेंट डाल देता है, या determine the value of a, इस टाइप की वैल्यू पूछे तो वही सॉल्व करना आपको। Clear everyone? वैसा maximum time objective type question आ रहा है वन मार्क्स का, तो वहां पे आप डायरेक्टली सोल्व करें, फिर कौन सा भी रूल यूज कर सकते हैं आप, पर आराम से देखिए आप वैल्यू पुट करना और निकालना। अब आते हैं हम नए न्यू लेक्चर्स में कि हमारे पास डिफरेंशिएशन बेटा है।
एनसीईआरटी की बात करें तो डिफरेंशिएशन हमारे पास आता है, Differentiability आपकी कोर्स में नहीं है, डिफरेंशिएशन के ऊपर क्वेश्चन दे रखे हैं एनसीईआरटी के अंदर। डिफरेंशिएशन में भी आपको तीन मेथड बताए, ठीक है, जो डेरिवेटिव ऑफ सॉल्व करते हैं। तो डिफरेंशिएशन में तीन मेथड कौन कौन से हैं? नंबर वन है हमारे पास कि derivative of inverse trigonometric function, एक तो इनवर्स फंक्शन का डेरिवेटिव निकालना। ये देखो डिफरेंशिएशन बहुत इंपॉर्टेंट है, यदि डेरिवेटिव के फॉर्मूले पूरे याद होंगे तो फिर हम एंटी प्रोसेस भी निकाल पाएंगे, मतलब इंटीग्रेशन भी सॉल्व कर पाएंगे, यदि डिफरेंशिएशन बहुत अच्छी तरह आता है। तो डिफरेंशिएशन के अंदर हमारे पास तीन टाइप के क्वेश्चन है। एक तो आपके पास है derivative of inverse trigonometric function, second है आपके पास डेरिवेटिव ऑफ एक्सपोनेंशियल या लॉगरिथम फंक्शन, और नंबर थर्ड आप जो पढ़ते हैं बेटा डेरिवेटिव ऑफ पैरामेट्रिक फॉर्म। तो तीन टाइप के क्वेश्चन है। इसमें सबसे इंपॉर्टेंट है पहले फॉर्मूले। फॉर्मूले हमें बहुत अच्छे से लर्न होने चाहिए बेटा, क्योंकि वहां d by d x, double derivative सब आते हैं इसके अंदर बेटा, इस क्वेश्चन के अंदर। तो थोड़ा सा रिकॉल करते हैं आज हम फटाफट कि डिफरेंशिएशन के फॉर्मूले, और फिर सेकंड लेक्चर्स के अंदर हम देखेंगे डेरिवेटिव के इनवर्स ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शन सॉल्व करना, derivative, derivative of inverse trigonometric function और derivative of exponential logarithm function. ये मैं आपको नेक्स्ट लेक्चर में बहुत जल्दी बता दूंगा। ये हो सकता है तीनों टाइप के क्वेश्चन भी हम डिस्कस कर लें नेक्स्ट लेक्चर में, पर उससे पहले एक फॉर्मूला देख लेते हैं फटाफट, आप भी रिकॉल कर लें फटाफट। Number one, this are very important कि sir d by d x of x power n, ये हम जानते हैं एन इंटू एक्स की पावर एन माइनस वन होता है। सबसे बेसिक फॉर्मूला हमारे पास, मैक्सिमम क्वेश्चन ये ऐसे बनते हैं बेटा। और ध्यान रखना बोर्ड में हम ये याद करके चलेंगे दो फॉर्मूले इस पे, ये टिप्स पे याद करके चलेंगे बिल्कुल एकदम कि sir d by d x of this one, ये याद कर लेना बेटा, ये डायरेक्ट यूज करेंगे रूट एक्स का, कि सर रूट एक्स का डेरिवेटिव क्या होता है one upon two root x, ठीक है। एक तो ये याद रखेंगे आप, एक d by d x of one by x, ये भी मैक्सिमम बार बार यूज होता है। वन बाई एक्स का डेरिवेटिव क्या होगा सर, देखो यार इस फॉर्मूले के रिगार्डिंग भी सोल्व कर सकते हैं दोनों फॉर्मूले को, पर मैं डायरेक्ट याद करा रहा हूँ कि d by d x of one by x minus one upon x square. अब आप कहेंगे सर आपने डायरेक्ट लिख दिया, बताया नहीं कैसा आया। तो देखिए यहाँ पे d by d x of x root x, ये डायरेक्ट याद रखना बेटा आपको। रूट एक्स का मतलब है एक्स की power one by two, then one by two x की power one by two minus one, तो वन बाई टू यहाँ पर एक्स की पावर कितना आ जाएगा बेटा आपके पास माइनस हाफ, या ऊपर नीचे आके वन अपॉन एक्स की पावर हाफ हो गया बेटा, तो यहाँ पे आपके पास आएगा one upon two root x, this one. कि sir derivative of root x क्या होता है one upon two root x, ये डायरेक्ट याद रखना हम लोगों को, क्लियर। ऐसे ही वन अपॉन एक्स का भी डायरेक्ट याद रखना बेटा, बार बार काम आएंगे दो फॉर्मूले हमारे पास कि sir d by d x of one upon x, one upon x का डायरेक्ट बच्चे कई बार पता नहीं क्या क्या लिख देते हैं, तो लॉग एक्स लिख देते हैं, एल एन एक्स। अरे भाई डेरिवेटिव सोल्व कर रहे हैं one upon x, one upon x का मतलब हो गया यहाँ पे एक्स की पावर माइनस वन, ठीक है। यहाँ पर एन क्या हो सकते हैं, कोई भी रियल नंबर हो सकता है my dears, याद रखना, ऐसा नहीं कोई नेचुरल नंबर ही है। तो माइनस वन, तो सर माइनस वन को क्या लिखे, तो माइनस वन एक्स की पावर माइनस वन माइनस वन, देखो एन की वैल्यू तो माइनस वन है this one, तो यहाँ पर आगे आपके साथ माइनस एक्स की पावर माइनस टू या minus one upon x square. तो यार याद रखना सर कि sir d by d x of one by x is equal to minus one by x square होता है। ये बार बार काम आएगा हमारे पास बेसिक फॉर्मूले से।
याद रखें बेटा इसको, ठीक है, this is very important, ये बार बार काम आता है हमारे पास, ये बेसिक फॉर्मूला हमारे पास कि sir d by d x x power n का n x की पावर एन माइनस वन, ठीक है। फ-, दो मिनट फटाफट देखते हैं हम लोग ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शंस के फॉर्मूले, आपको याद होंगे फटाफट छह डेरिवेटिव फॉर्मूले याद कि sir d by d x of sine x क्या होता है, हम बहुत अच्छी तरह पढ़ चुके हैं। साइन एक्स का डेरिवेटिव क्या होता है भाई, कॉस एक्स, याद रख लें अच्छी तरह आप, बार बार इंटीग्रेशन में काम आएगा आपके पास, ऐसे याद रखो आपके साथ इसका उल्टा भी याद रखो, कॉस एक्स का माइनस साइन एक्स, ये सबको याद रहता है। Number third is very important sir d by d x of tan x क्या होता है, टेन एक्स का डेरिवेटिव, टेन एक्स का डेरिवेटिव होता है भाई सेक स्क्वायर एक्स, आपको डायरेक्ट याद रखना एनसीईआरटी के regarding. Number four d by d x, आपने क्लास इलेवन में पढ़ा ही है, फर्स्ट प्रिंसिपल से टेन एक्स का, टेन एक्स के बाद आता है cot x, sir cot x का क्या होगा, minus cosec square x. Number five sir d by d x of sec x क्या होता है भाई, सेक एक्स का डेरिवेटिव, सेक एक्स होता है sir sec x tan x, ठीक है। इनका उल्टा भी याद करते चलना, इंटीग्रेशन अभी हम पढ़ेंगे, हम इंटीग्रेशन का मतलब क्या होता है, anti process of the derivative, ठीक है। और उसके बाद है आपके पास कॉसेक एक्स, कॉसेक एक्स का क्या होता है भाई, minus cosec x cot x, ठीक है। ये छह ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शन है my dears, ये याद कर लें। एक ये भी याद रखें आप हमेशा के लिए कि number seven sir, sir d by d x of e power x, e power x का ई पावर एक्स ही होता है। Number eight then d by d x of e power minus x, then minus e power minus x होता है, माइनस पर आ जाता है। Number nine d by d x, ये सब इलेवन क्लास के एनसीईआरटी में देखें बेटा, d by d x of log x या एल एन एक्स जिसको आप बोलते हो बेटा, बेस ई एस का, this value equal to one by x होता है। ये ध्यान रखना आप लोग, this is very important कि सर लॉग एक्स का डेरिवेटिव वन बाई एक्स होता है जहां बेस ई है, एल एन एक्स बोलते हैं इसको, एल एन, ठीक है। And number ten d by d x of, this is very important a power x, objective question बनना होता है इस पे, ठीक है। ए पावर एक्स का derivative a power x log a, इसमें मैं एक एग्जांपल भी देता हूँ एनसीईआरटी बुक में, मतलब ये क्वेश्चन पूछा गया था बोर्ड के अंदर कि sir y is equal to two power x का डेरिवेटिव बताओ, तो y डैश डेरिवेटिव को हम y डैश भी कहें तो टू पावर एक्स का क्या होगा भाई, two power x log two, this one, ठीक है। ये कुछ क्वेश्चन है बेटा यस, ये याद रखेंगे आप डेरिवेटिव, ये सब इलेवंथ क्लास में पढ़ चुके हैं आप लोग, ठीक है। डेरिवेटिव में सबसे important d by d x of u into v, ठीक है। आप दो फंक्शन का डेरिवेटिव देख रहे हैं you into we, दो फंक्शन आपके पास, तो this one first person second का डेरिवेटिव आप किसी को भी ले सकते हैं, फर्स्ट सेकंड इसमें कोई फर्क नहीं पड़ता, एंड फिर सेकंड का डेरिवेटिव, ठीक है। प्रोडक्ट फॉर्मूला यूज कर रहे हैं u into we, first second का डेरिवेटिव, सेकंड फर्स्ट का डेरिवेटिव, फर्स्ट सेकंड किसी का बोलो कोई फर्क नहीं पड़ता। And second question formula d by d x, ये सब क्लास इलेवन का दोबारा रिकॉल करा रहा हूँ आपको क्योंकि नेक्स्ट लेक्चर में मैं आपके क्वेश्चन बताऊंगा इसके अंदर। U upon v, U upon v चल रहा है बेटा, u upon v जब भी ऐसा कोई फंक्शन हो जैसे x upon sin x या sin x upon x, u upon v है, तो this value equal to sir v square v, देखना this very important, v square फिर v du by dx, x के रेस्पेक्ट में डेरिवेटिव कर रहे हैं हम, फिर माइनस v फिर u का डेरिवेटिव। ये देखना बहुत इंपॉर्टेंट है, ये बच्चे भूल जाते हैं मैक्सिमम, u into we तो फिर भी याद आता है, u upon v भूल जाते हैं, ठीक है। Question formula u upon v then v square फिर v u का डेरिवेटिव माइनस v और फिर u का डेरिवेटिव। तो इस लेक्चर में हम ये देख रहे हैं, नेक्स्ट टाइम पे मैं आपको बताऊंगा derivative of inverse trigonometric function, board में किस टाइप के क्वेश्चन अभी तक आ चुके हैं और कौन कौन से पूछे जाते हैं। अच्छे क्वेश्चन बताऊंगा आपको, only 4 to 5 question ITF पर। Derivative of inverse trigonometric function, inverse function हम जानते हैं, and second derivative of exponential and logarithm function, उससे भी हम 2-3 क्वेश्चन डिस्कस करेंगे जो बोर्ड में आए हुए हैं। सिर्फ लास्ट टाइम नेक्स्ट लेक्चर में वही पढ़ेंगे जो सिर्फ बोर्ड में आए और अच्छे डेरिवेटिव है। आपको फॉर्मूला याद है ही सही, आप एक बार रिकॉल करना मेरे साथ, ठीक है। ओके, thank you आज के लिए।